स्वागत है आपका आपके अपने चैनल सिलेक्शनपुर में। साथियों, mp patwari के एग्जाम चल रहे हैं और mp patwari के एग्जाम में एग्जामिनर जिस प्रकार के प्रश्न पूछ रहा है उन सभी प्रश्नों को साथियों कवर किया गया है इस एकमात्र क्लास में। तो साथियों, अगर आपकी शिफ्ट अभी नहीं हुई है mp patwari की और आपकी आने वाले समय में शिफ्ट है तो इस क्लास को आप लोग पूरा देखकर जाइएगा और जो जो प्रश्न आपको इस क्लास में करवाए जा रहे हैं उन सभी प्रश्नों को एक बार देखकर अगर आप लोग जाएंगे तो साथियों आपको बहुत ही फायदा देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप लोग ये भी देखिएगा कि आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है। अच्छे लेवल के यहाँ पर क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर करा रहा हूँ। देखिए, तो भारत का राष्ट्रीय गान किसने लिखा है? भारत के राष्ट्रीय गान की अगर बात करें तो जनगण मन जो है ये भारत का राष्ट्रीय गान है। किसने लिखा है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा है। अगर बात करें साथियों भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है तो वंदे मातरम भारत का राष्ट्रीय गीत है और यह बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है। उसके बाद देखिए भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा है तो अभी मैंने आपको बताया बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया है। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? तो शक संवत है। राष्ट्रगान यानी कि जनगण मन को गाने में कितना समय लगता है? तो बावन सेकंड का समय लगता है। साथियों, ये सभी प्रश्न अगर आप लोग तैयार करके जाएंगे तो कई सारे क्वेश्चंस आपको एकमात्र इस क्लास से देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले साथियों इस क्लास को यानी कि इस क्लास को लाइक कर देंगे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लेंगे। और जितने आपके ऐसे दोस्त हैं जिनका mp patwari का एग्जाम होने को उन सभी को एक क्लास आप लोग एक बार शेयर करेंगे। तो रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? तो हेनरी बेक्वेरल ने की थी। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से होता है? तो हृदय से होता है। उसके बाद देखिए कि मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो पीयूष ग्रंथि को कहा जाता है। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा होता है? तो हीरा जो होता है कार्बन का शुद्ध रूप कहलाता है। एक्सरे का आविष्कार किसने किया है? तो रॉन्टजन ने एक्सरे का आविष्कार किया है। साथ ही इस प्रश्नों को ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं बनाया गया है। ऑब्जेक्टिव टाइप वाले प्रश्नों में आपका थोड़ा अधिक समय खर्च होता है, इसलिए इसको one liner, one liner type से इसको बनाया गया है, इसलिए आपको प्रश्न आपको दिखे और उसके सामने आपको डायरेक्ट उसका उत्तर दिख जाए, क्योंकि जब चार ऑप्शन आपके सामने आते हैं तो आज एकदम से आपके माइंड में स्टोर नहीं हो पाता है वो प्रश्न और उसका उत्तर, इसलिए आप कंफ्यूज हो जाते हो। तो मैक्सिमम आप लोग कोशिश कीजिए कि वन लाइनर टाइप का टाइप के प्रकार आपको क्वेश्चंस को पढ़ना चाहिए। तो एक्सरे का आविष्कार किसने किया है? रॉन्टजन ने किया है। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? तो तांबा एक ऐसा धातु है जिसका इस्तेमाल मानव ने सबसे पहले किया था, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए साथियों कि अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? तो काला दिखाई देता है। दूरबीन का आविष्कार किसने किया? तो गैलीलियो ने किया। उसके बाद देखिए साथियों के महात्मा सॉरी दिल्ली में स्थित जो महात्मा गांधी की समाधि है इसको क्या कहा जाता है? तो इसको राजघाट कहा जाता है, आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए।
भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली? तो बंबई से थाने के बीच चली। बंबई को वर्तमान समय में मुंबई कहा जाता है। चलिए साथियों, मैं तो बस आपसे यही कहूँगा कि mp patwari का एग्जाम आपका हर हालत में निकल जाना चाहिए, यानी कि सामान्य ज्ञान के सेक्शन में आप मैक्सिमम स्कोर करो, ये मैं आपसे ऐसी उम्मीद, ऐसी आशा करता हूँ। तो साथियों, जो भी बेस्ट कंटेंट आपको दिया जा रहा है वो इस चैनल के माध्यम से दिया जा रहा है, तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा आप सभी लोग। उसके बाद सिलेक्शन के बाद भले अनसब्सक्राइब मार के छोड़कर चले जाना, कोई दिक्कत नहीं है। भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई? तो कोलकाता में की गई। भारत में रेल का आरंभ किस सन में किया गया? तो साथियों अभी मैंने आपको बताया था बंबई से थाने के बीच 34 किलोमीटर अठारह में किया गया। और किसके समय में किया गया? तो लॉर्ड डलहौजी के समय में किया गया, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए कि पहली भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो इनका नाम था राकेश शर्मा और ये सबसे पहले साथियों एक ऐसे भारत के नागरिक थे जो कि अंतरिक्ष में गए थे। तो कब गए थे? उन्नीस सौ चौरासी में गए थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो श्रीमती सुचेता कृपलानी थी। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो पंडित भगवत दयाल शर्मा थे। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई? तो 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई। भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। डुरंड रेखा की बात करें तो किन दो देशों के बीच है? अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच है। कर्क रेखा की बात करें तो कितने राज्यों से होकर गुजरती है? 8 राज्यों से होकर गुजरती है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो साथियों नाथुला दर्रा जो है वो सिक्किम में स्थित है। दिल्ली किस नदी के किनारे पर बसा है? तो यमुना नदी के किनारे पर बसा है। और भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो हीराकुंड बांध है। और हीराकुंड बांध कौन सी राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा राज्य में स्थित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर है? तो कावेरी नदी पर है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो वुलर झील जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड में स्थित है। विश्व में चावल के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो पहला तो चीन का है और दूसरा, अ, किसका है भाई? दूसरा आपका किसका है? दूसरा भारत का है। उसके बाद देखिए भारत में हरित क्रांति लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो स्वामीनाथन को दिया जाता है, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को दिया जाता है। तो साथियों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आप सभी की परीक्षा के लिए। आप, आ, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग क्लास पसंद आई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। जय हिंद साथियों।